हेलो फ्रेंज माइन इस हर्टन वेलकम तो माई चानल एथिकल हर्ष तो फ्रेंज हम इस वीडियो में पार्ट 3 कंप्लीट करेंगे विए एडिटर का जिसमें मैं आपको जिखाऊंगा कि एडिटर में हम नवीगेट कैसे घर सकते हैं मतलब हम अपनी करजर की मुवमेंट आग तो सबसे पहले मैं इसमें अपना एडियोटर खोल लेता हूं तो इसमें पहले मैं कौन-कौन ञेगा है मेरे पास अब आप देख रहे हैं कि दो इसको हühlतें और ले टा एक निसमें इसंतर Hide की ओडिनपन लेता हूं तो यह एक वैसा इर रहे जाए है हमारे सबमेस में और अ तो सबसे पहले आपको पता है, चार साइड ही movement हो पाएगा, तो up, down, right, left, ठीक है, तो वैसे तो हम movement के लिए क्या करेंगे, right जाना है, तो हम अपना right arrow की press करेंगे, बट पहले के टाइम पर keyboard ना छोटे होते थे तो keyboard छोटे होते हैं अटर की तक ही हमारे पस होता था पहले के टाइम पर हमारे पास यह arrows वगरा और last में नम लोक के बात की जो चीज़िया है मतलब यह सब नहीं होते थे page up page down तो हम उससे पहले यूज़ करते थे तो मैं उससे पहले जो यूज़ करते थे वह वली चीज़ के बारे में आपको पता हूंगा ता कि आपको knowledge होनी चीज़ एक्स्टर कि आपको पता चले वैसे तो मतलब आजकल के time पर आपको सारे keyboard में मिल जाएगा arrow keys वगारा फिर भी आपको पता होना चाहिए कि जिस keyboard पर आप काम कर रहे हो तो उनमें different keys क्या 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 काम करती है तो अब left right तो cursor key से हम करते थे बट यहां पर हमने left right करना है तो मैं L से right जाओंगा ठीक है अब L से right जाओ मतलब मैं continuous H प्रेस कर रहा हूं 1,2,3,4,5 तो मैं left जा रहा हूं और L प्रेस कर रहा हूं तो मैं right जा रहा हूं तो ऐसे अगर मुझे down जाना है तो मैं J से जाओंगा J से नीचे नीचे जाओंगा और मैं K प्रेस करूंगा तो K से मैं ऊपर जाओंगा तो keyboard पे चारो keys आपक अब इसमें जैसे मानलो मैं यहां पर हूं या line के कहीं पर भी कितनी भी दूर हूं मानलो मैं यहां पर हूं ठीक है अब मुझे जाना है line के starting पर तो उसके लिए मैं क्या करूंगा उसके लिए मैं zero press करूंगा तो जैसे ही मैं zero press करूंगा मेरा करजर आप देखो starting में सबसे पूँच किया, तो, लाइन की स्टार्टिंग में सीधर जब आपको जाना पड़्ड़ेना तो आप यही करना सीधर, मतलब, जÈरो प्रेस करना और आप लाहन की स्टार्टिंग में आ जोगे, अब उसके बाद, मालो, आपको लाइन के एंड़ पे जाना है, तो line के end पे जाने के लिए हमारे पास होता है dollar वो dollar होता है हमारा जो four key होती है उसके साथ होता है मतलब shift press करके अगर आप four key press करोगे तो dollar अब अब देखे रो line की जो ending थी मैं ending पे आ गया वो जो banking accounts लिखा हुआ है ये line की ending थी मैं इस side आ गया तो line के starting में जाने के लिए मैं zero press कर रहा हूँ और line के end में जाने के लिए मैं dollar press कर रहा हूँ अब उसके बाद इसमें एक चीज और चीज़ें आती है जैसे की अब मान लो मुझे एक-एक word आगे जाना है ठीक है एक-एक word आगे जाने के लिए मैं small w press करता रहूँगा ठीक है मैंने w press किया तो मैं over के o के starting है मतलब पहले word पे आगया अब मैं next कहां जाऊँगा t h e मतलब d e मैं यहां पे आगया उसके बाद मैंने फिर w press किया तो मैं years के starting alphabet पे आगया अब ऐसे मैं w press करूँगा तो आप देख रहे हैं इसने coma को भी एक word समझ लिया मतलब जो w है ना यह हमारे coma और colon, semicolons बगार यह हमारे punctuation होते हैं तो आप punctuation मतलब आप internet पर search कर सकते हैं कितना types के होते हैं हमारे keyboard में यह coma brackets और यह सब हमारे punctuation होते हैं तो यह punctuation को भी count करता है dot भी एक punctuation है ठीक है तो अब मैंने फिर से w press किया तो मैं hacking के start में आ गया फिर मैंने w press किया फिर w तो आप देख लो एक एक word मैं आगे जा रहा हूं बट मैं space नहीं count कर रहा है एक एक word आगे जा रहा है और उसके starting alphabet पर जाके यह रुक रहा है ठीक है अब यही चीज मुझे back जानी हो तो back मैं b से जाओंगा मतलब small b से ठीक है मैं small b press कर रहा हूं तो मैं एक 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 यह back जा रहा हूं पीछे की side जा रहा हूं तो उसके लिए मैं क्या करूंगा उसके लिए मैं capital caps करके मैं w w w मतलब ऐसे press करूंगा ठीक है मतलब capital w हो गया small w से मैं आगे तो जा रहा था but मैं punctuations count कर रहा हूं लेकिन capital w से मैं आगे जा रहा हूं और मैं punctuation count नहीं रहा हूं को मैं skip कर रहा हूँ मतलब coma और ये सब coma dot colon वगारा इन सब को मैं skip करता जाँगा तो मैं www.caps वला capital W मैं press करता जा रहा हूँ और मैं आगे जाता जा रहा हूँ तो इसने dot को भी count नहीं किया तो जब आगे जा रहे तो पीछे आने का भी तो होगा जो punctuation count ना करें बिल्कुल हम पीछे किस से आ रहे थे small b से आ रहे थे और punctuation को count करते वे पतलब पीछे जा रहे थे punctuation को count करते वे तो हमें punctuation को skip करना है तो हम capital W use करेंगे हम मैं capital B press कर रहा हूँ तो dot को इसने skip कर दिया count नहीं किया तो ऐसे ही मैं B प्रेस करते वे पीछे जा रहा हूँ अब मैं यहाँ पर B press करूँगा तो आपको क्या लगता है यह count करेगा यह नहीं obviously count नहीं करेगा क्योंकि capital B है तो इसने count नहीं किया अब इसमें एक दूसरा concept यह आता है कि हमें पता है कि page up और page down होता है page up page down के लिए क्या होता है हम simply हमारे keyboard पे 2 keys बनी होती है page up की एक page down की बट यही अगर वो keys ना हो वैसे तो होती है सब में लेकिन पुराने टाइम पे नहीं होती थी बट आप मान के चलो कि नहीं है तो उसको हम कैसे करेंगे तो उसके लिए होता है Ctrl F जैसे ही मैं Ctrl की hold करके रखूंगा और F प्रेस करूंगा तो यह page down कर देगा ठीक है और अब के लिए Ctrl B तो जैसे मैंने Ctrl hold करके रखा और small B प्रेस किया तो यह उपर मतलब page up हो गया तो page up page down आ गया अब इसमें एक चीज़ ओड अब मैंने Caps Lock प्रेस किया हुए ठीक है मुझे जाना है line मतलब जो पूरा paragraph लिखा हुए जो भी एक passage वगए जो भी चीज़ अपारे पर words लिखे हुए मेरे को उसके last line पर जाना है मतलब मानलो यहां पर तो दो तीन lines है लेकिन मुझे जाना है मानलो 500-600 lines है और मुझे उसके बिल्कुल end पर जाना है तो मैं कैसे जाओंगा तो मैं सीधा क्या करूँगा मैं एक caps lock मतलब capital G मुझे press करना है अब आप shift hold करके G press करो तो वो capital ही type होता है या फिर आप caps on करके भी G कर सकते हो तो मैंने caps on करके मैंने G press किया तो आप देख रहे हो कि line के मैं बिल्कुल यह मेरा जितना भी लिखा तो मतलब अगर 500 lines भी लिखी हुई है यहां पे 500 या 1000 lines भी लिखी हुई है तो उनकी में 1000 जो last line होगी ना उसकी मैं starting में आ जाओंगा G से अब G सिरफ ये काम नहीं करता capital G आपको मालो आपको third या fifth, sixth, seventh line पे जाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको पहले seven press करना प तो आप third line पे switch कर जोगे अब ऐसे यहां पर मालो मुझे first line पे जाना है ठीक है तो मैं क्या करूँगा मैंने अपने keyboard पे one press किया और shift G press कर दिया तो आप देख रहो first line के starting पे मैं आ गया अब मुझे second line पे जाना है तो मैं मैंने two press किया और caps G press कर दिया तो मैं second line पे आ गया मुझे बतार चल गया यह second line है ऐसे ही मैंने three press किया और caps G press किया तो आप देखे हो मैं third line पे आ गया ह। तो यह था मतलब एकदम से last line या किसी भी line पे आपको switch करना होता है यह उसके लिए तो caret मुझे पता है लोग को बहुत लोगों को नहीं बता होगा यह कौन सा symbol होता है बट मैं आपको बताओं जो engineering करते हैं students हम उसमें power को कैसे represent करते हैं मानलो हमें calculator में power को represent करना है six to the power two तो मतलब six की power हम two को कैसे represent करेंगे six और वो caret symbol लगाए और two लिखेंगे तो इससे ह power two है और अगर आपको मतलब आप engineering के background से नहीं है तो इससे पहले मैंने आपको बताया था जैसे मानलो मुझे जाने एक line मतलब line के starting पे तो मैं अभी कहां पे हूँ आप देख रहे हो यहां पे हूँ इस जगह मेरा cursor blink कर रहा है ठीक है मुझे जाने line के starting पे तो मैं क्या press करूँगा zero तो जैसे ही मैं zero press करूँगा तो मैं line के starting पे आज हूँगा ठीक है यह मेरी line के starting है यहां से अब यही मुझे अगर मानलो line के end पे जाने तो मैं dollar मैंने आपको बताया कि मैं dollar प्रेस करूँगा तो line के end पे आज हूँगा बट अगर मुझे यह जितना भी white स्टार्ट अरो मुझे एकाउंट नहीं करना तो मैं उसके लुक्त प्लैक्ट इम्सक्राइबstoffy यह सबिए shift press करके 6 की को press करूँगा तो paragraph के line जहां से start हो रही है वहाँ पर आजएगा और इसमें बस यह difference है zero हमारा क्या कर रहा था zero हमें line के starting में लेके आ रहा था और dollar sign हमें end पर लेके जा रहा था तो जब मैं zero press करता था तो मुझे यह plank space वेगा इसको कोई thanks for watching my video please subscribe my channel for more videos and press bell icon button for new notification